मुझा जाए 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 ये एक ऐसी आप्लिकेशन जिसमें आपको मिलेंगी फ्री फायर के डेली देर सारे डाइमंड्स गिववेज वो भी बिल्कल फ्री और सबसे सस्टे पाईसो मी ये रही विंजो एट जिसमें आप खेल सकते हो 100 से भी जाड़ा गेम्स जैसे लुडो, कॉल ब्रेक, शीब बैटल और जीत साकते हो रोजाना के लाखो रुपीज इनिंग्स की पहली गेंद के लिए और ये शॉट बस एक रन ही निकाल पाए इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रनिंग बिट्विट्विकेट्स रही है कि मानो ऐसा लगता है कि कोई इने नहीं रोख सकता एक एक एक्स्टा रन चुराने से पूरी तरह चुके वहाँ गेंद को वह बिल्कुल भी पड़ नहीं पाए थे पवेलियन का लंबा रास्ता तैय करना पड़ेगा बल्लेबास को आप बहुत ही तेज तरार कैट जरूर था पर यहां गेंद बास की भी तारीफ करनी होगी बल्लेबास नहीं गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तैयार यह शॉट गया हवा में और गैप ने भी गया बल्ले से निकलते ही अपनी किस्मत लिखवा गई थी यह गेंद अब पता नहीं भाईया यह गेंद कहा जाएगी बढ़िया कैच सुरक्षित हातों में बल्लेबास पवेलियन की ओर जाते हुए हताश निराश उदास बहुत ही खराब शॉर्ट यह तो गेंद बाज ने चक्रव्यू रच रखा था जिस तरह मचली फसती है जाल में उसी तरह बल्लेबास फस गए इनके जाल में बोलर को अपनी लाइन एंड लेंथ सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ बहुत ही उंदा शॉर्ट खेरन के लिए तरश निया शॉर्ट जबर्दस शॉर्ट सीधा बल्ले के बीचो बीच से बहुत लै में नजर आ रहे हैं बल्लेबास निश्चित रूप से दोरन ले सकते हैं बढ़िया रणिंग दोनों बल्लेबासों की विकेट के बीच बल्लेबास नई गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार नहतरीन गेंग बाल बचे बल्लेबास बढ़िया शॉट अगर तेज दोरे तो दोरन मिल सकते हैं यहां बहुती बढ़िया तालमेल दोनों बल्लेबासों की बीच में अच्छी रणिं मिट्वीं द विकेट्स यह है जो बाउंडरी से इश्क फरमाते हैं यह बात विपक्षी टीम को बखू भी मालूम है अब ने खेल दिया है और गैप में भी चार रन बल्लेबास पूरे नियंतरन में थे वहां बढ़िया टाइमिंग, खुपसोरती से गाब ढूंड़ा बैट्समन ने बोलर्स को अपनी लाइन का ध्यान रखना होगा अच्छी तरीके से खेला, आसानी से दो रंग मिल सकते हैं बढ़िया रनिंग दोनों बल्लेबासों की विकेट के बीच यहां तो नाक के नीचे से एक रंग चुरा लिया बॉस, बल्लेबास हमेशा रंग चुराने के लिए तयार रहते हैं बढ़िया रनिंग दोनों बल्लेबासों की विकेट के बीच ये रही पारी की आखरी गेंग आपके सामने बढ़े बास पूरी तरह से चुट गए बढ़िया बोलिंग हम आपके सामने फिर से हाजरे एक इनिंग्स ब्रेक के बाद लक्षियत तै है और सफर होगर और ये आ रहे हैं दो अमपायर्स फिल्डिंग टीम के साथ और उनी के ठीक पीछे सलामी बल्ले बास हमें यहां अच्छा मुकाबला देखने मिल रहा है विकेट संभाल के खेलना होगा बाटिंग टीम को ये बहुती कठिन फिल्ड है गेंग बासी करने के लिए गेंग बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी गाप में खेलने की अच्छी कोशिश लेकिन फिल्डर वहां मौझूद फिल्डर है कवर पर गेंग बास अपने पसंदीदा छोर से गेंग बासी कर रहे हैं सिधा फिल्डर के पास खेल दिया है गाप ढूनने में असमर्थ पॉजिटिव फील्ड प्लेस्मेंट लगाई है बोलर और कप्तान ने इस पिच पर शॉट पिच गेंग बासी करना काफी अच्छा विकल्प रहेगा बड़ी चकराई से गेंग बाली थी बोलर ने बैट्समन को अपने जाल में फसा दिया बोलर ने तो बल्लेबास को वापसी का रास्ता दिखा दिया बल्लेबास अपनी पहली गेंग की तैयारी करते हुए स्पिनर को दूसरे छोड से लाया गया है बल्लेबास नई गेंग खेलने के लिए पूरी तरह तैयार अच्छा शॉट था ये पर गेंग इंसाइड सर्कल को पार नहीं कर पाई क्या मैच देखने का अवसर प्राप्त हुआ है आज स्टेडियम खचाखच बरी हुई और मैच अपने आखरी ओवर तक जाती हुई एज और कैच किनारे से गई जरूर थी लेकिन पीच समंदर में जाके डूब गई बहुती निराश लग रहे हैं इस फील्ड के साथ बल्ले बाजों को स्ट्राइक रोटेट करने में आसानी होनी चाहिए सिंगल लिया बल्ले बाज स्ट्राइक रोटेशन बड़ी अच्छी कर रहे हैं कवर पे फील्डर तैन्नाद किये हैं कैप्टन ने बहुत अच्छी रुनिंग बिट्वीन दे विकेट्स स्पिनर्स के खिलाफ काफी आक्रमक रवईया अपनाया है इन्होंने बॉल सीदा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं कप्तान बड़े चोकनने रहते हैं अपनी फील्ड प्लेस्मेंट्स को लेकर और इसी के साथ मैच समाप्ट गेन बाजों ने तो आज कमाली कर दिया बहुत ही जादा नियंतरन के साथ बोलिंग की है अज आखिर में ऐसा लग रहा था के बल्ले बाजों के लिए ये स्कोर तो बहुत जादा है एक टीम की तरा एक जुठ होकर खेले हैं और चीत के हगदार भी हैं डोनों टीमों के प्लेयर एक दूसरे का हाथ मिलाते हुए और इसी को कहते हैं जेंटलमेंस गेम